दोस्तों, क्या आप भी jio का सिम यूज़ करते हैं? अगर आप भी jio का सिम यूज़ करते हैं और काफ़ी दिनों से अगर आपने अपने नंबर को रिचार्ज नहीं करवाया है तो आप देखते होंगे कि आपके नंबर के ऊपर काफ़ी बार कस्टमर केयर का jio के तरफ से कॉल आता है और वहां पर बताया जाता है कि आपका जो नंबर है वो काफ़ी दिनों से रिचार्ज नहीं हुआ है आपके नंबर पे, तो आप जल्दी से रिचार्ज कर लीजिए, अदरवाइज़ आपका जो नंबर है वो कंपनी के तरफ से बंद कर दिया जाएगा। तो क्या कभी आपने सोचा है कि ये जो काम है ये घर पे बैठ के आप भी कर सकते हो? जी हाँ, jio कंपनी के अंदर यही काम jio कस्टमर सर्विस का, जहां पर आपको अलग-अलग jio के क्लाइंट को कॉल करना होगा और आपको अपने स्मार्टफोन से ही कॉल करना होगा, घर पे बैठ के कॉल करना होगा और इसके बदले में आपको अच्छा खासा पैसा मिलेगा। तो as a part time, as a full time काफ़ी बढ़िया काम है दोस्तों और आजकल काफ़ी सारे लोग कर रहे हैं। आपके नंबर पे जब कॉल आता है तो आपने देखा होगा कि कई बार आपके लोकल लैंग्वेज में भी आपको बताया जाता है, जो भी आपका लोकल लैंग्वेज है उसी लैंग्वेज में उधर से बात किया जाता है और आपको बोला जाता है कि आप अपने नंबर को रिचार्ज कर लीजिए। तो बहुत सारे लोग आजकल घर पे बैठ के पार्ट टाइम में अपने स्मार्टफोन से jio कंपनी के अंदर ये काम कर रहे हैं और काफ़ी बढ़िया पैसा अर्न कर रहे हैं। तो अगर आप भी काम करना चाहते हैं घर पे बैठ के jio कंपनी के अंदर यही कस्टमर सर्विस वाला काम, तो फिर आप इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि आखिरकार ये काम आप कैसे ले सकते हो, कैसे कर सकते हो, ए टू जेड इंफॉर्मेशन, कैसे आपको इस जॉब को लेना है, आपको अपने स्मार्टफोन से ही करना है, पूरा प्रोसेस इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे। तो वीडियो को अगर लाइक नहीं किया है दोस्तों तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि इस चैनल के ऊपर आपको ऑनलाइन अर्निंग के बारे में ऐसी ऐसी चीज़ें बताई जाती है या फिर पार्ट टाइम जॉब हो, पार्ट टाइम वर्क हो, उसके बारे में बताया जाता है, जिससे आप घर पे बैठ के, आपके पास लैपटॉप हो तो काफ़ी अच्छी बात है, अगर नहीं भी है तो आप अपने स्मार्टफोन से भी बढ़िया इनकम जनरेट कर पाते हो, वो भी बिना इन्वेस्टमेंट का। जी हाँ, तो इस वीडियो के अंदर हम जो आपको काम बताने वाले हैं jio कंपनी के अंदर, उसमें सबसे बड़ी बात क्या है कि कोई भी एज का क्राइटेरिया नहीं है कि आपका इतना एज होगा तभी आप अप्लाई कर पाओगे। कोई भी उम्र का जो यहाँ पर बंदा है या फिर बंदी है वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें तो एजुकेशन का कोई भी क्राइटेरिया नहीं रखा गया है कि आप ट्वेल्थ पास होंगे तभी आप इस जॉब को ले पाएंगे। जी नहीं, आप टेंथ पास हो फिर भी आप इस जॉब को ले सकते हो, इस काम को कर सकते हो। ट्वेल्थ पास हो फिर भी कर सकते हो, ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट हो, एनीबॉडी इस काम को कर सकता है, इस जॉब को ले सकता है। और काफ़ी आसान प्रोसेस है, मैं आगे आपको दिखाऊंगा, बताऊंगा कि कैसे आपको लेना है। साथ ही साथ कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं यहाँ पर लगने वाला है।
और यहाँ पर जितना काम आप करोगे, मान लेते हैं चार घंटा आपने काम किया तो चार घंटा का पैसा आपको मिल जाएगा, आठ घंटा आपने काम किया, आठ घंटा का पैसा मिल जाएगा। तो सिर्फ आपको क्या करना है कि वहाँ पर आपको एक क्लाइंट का लिस्ट दिया जाएगा और उसी लिस्ट में से आपको jio के जितने भी क्लाइंट है, ग्राहक है, उनको कॉल करना है और उनको रिचार्ज के बारे में बताना है कि आपका जो रिचार्ज है काफ़ी दिनों से नहीं हुआ है, तो आप अपने नंबर को जल्दी से रिचार्ज कर लीजिए। तो यही काम आपको करना है दोस्तों, और काफ़ी आसान काम है, कोई भी कर सकता है। सो हेलो दोस्तों, मैं हूं रोशन झा और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel tech tricky Hindi. तो दोस्तों अभी थोड़ा सा एक दो दिन पे वीडियो आ रहा है चैनल के ऊपर। दरअसल मैं एक पर्सनल वर्क में थोड़ा सा बिजी हूँ, लेकिन बहुत ही जल्द इस चैनल पे आपको कंटिन्यू एक वीडियो डेली आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल आपको एक दो दिन में एक वीडियो मिलता है, लेकिन क्वालिटी वीडियो आपको इस चैनल पे मिलता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो चलिए सीधे चलते हैं उसी पोर्टल के ऊपर, कंपनी के उस साइट्स के ऊपर।
तो यहाँ पर मैंने अपना स्मार्टफोन ऑन कर लिया है। आपको सबसे पहले अपने स्मार्टफोन में अपना प्ले स्टोर ओपन करना है और प्ले स्टोर के अंदर आपको सर्च करना है jio कैरियर ऐप। यहाँ पर आपको ये ऐप देखने को मिल जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है और एक एप्लीकेशन और आपको डाउनलोड करना है अपने स्मार्टफोन में। उस एप्लीकेशन का नाम है, आपको यहाँ पर सर्च करना है jio स्मार्ट एफ एस एम। तो आपको ये एप्लीकेशन देखने को मिलेगा। तो ये दोनों ही एप्लीकेशन सबसे पहले आपको अपने स्मार्टफोन में डाउनलोड करना है। अब यहाँ पर देखिए jio स्मार्ट एफ एस एम क्या है, तो आप जो ये जॉब करोगे यही जॉब आपको ये jio स्मार्ट एफ एस एम देता है। अब यहाँ पर काम क्या करना पड़ेगा, तो जैसे आप jio का स्मार्ट F S M app download करोगे तो यहाँ पर देखिए यूजर आईडी और पासवर्ड का ऑप्शन है। तो ये यूजर आईडी और पासवर्ड आपको कहाँ से मिलेगा वो आगे मैं आपको बताऊंगा, लेकिन काम आपको क्या करना है तो देखिए common resolution guideline for F S M A P के रिलेटेड क्यूरीज वगैरह दिया गया है। इसके बाद देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको क्लाइंट मिलेंगे, लीड्स मिलेंगे। यहाँ पर देखिए अलग-अलग लोगों के नाम मिल जाएंगे, उनका कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगा। ये सारे जो हैं वो jio के जो ग्राहक होंगे उनका यहाँ पर डिटेल मिलेगा। आपको सिर्फ यहाँ पर कॉल के ऊपर क्लिक करके उनको कॉल लगाना है और उनको बताना है कि jio का जो नंबर है उनके नंबर पे रिचार्ज कई दिनों से नहीं हुआ है, तो वो अपने नंबर को जल्दी रिचार्ज कर ले। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए काफी सारे आपको ग्राहक के डिटेल मिल जाएंगे, सिर्फ आपको कॉल करना है और उनको ये चीज बताना है। तो यही काम करना है, काफी सिंपल काम है, कोई भी कर सकता है। और इसके बाद व्हाट्सअप का भी ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो व्हाट्सअप पे भी आप ये जो मैसेज है उनको भेज सकते हो कि अपने नंबर को वो रिचार्ज कर ले। इसके बाद यहाँ पर देखिए इस तरीके से पूरा डिटेल मिलेगा और यहाँ पर देखिए यूजर आईडी, मोबाइल नंबर वगैरह दिया गया है कि ये सब डाल के आपको अपना जो अकाउंट है वो लॉगिन कर लेना है। तो अब चलिए यहाँ पर हम आपको बताते हैं कि जो यूजर आईडी और पासवर्ड है jio स्मार्ट एफएसएम ऐप के अंदर लॉगिन करने के लिए वो आपको कैसे मिलेगा। तो jio कैरियर एप्लीकेशन जैसे आप ओपन करोगे तो यहाँ पर ओपन करने के बाद यूजर नेम और पासवर्ड दिया गया है, लेकिन नीचे में न्यू यूजर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ आपको क्लिक करना है।
जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है jio कैरियर ऐप के अंदर। सबसे पहले के लिए आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है जो आपके आधार कार्ड में नाम है, उसके बाद last name, email, phone number, password कोई भी नया सा बनाना है उसी पासवर्ड को कंफर्म करना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, उसके बाद अपना कंट्री सेलेक्ट करना है, इंडिया से हो तो इंडिया ऑलरेडी यहाँ पर सेलेक्टेड रहेगा। और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जैसे आप कंप्लीट कर लेते हो तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से ऑप्शंस आ जाएगा ऐप के अंदर। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर में जो यहाँ पर फ्रीलांसर का ऑप्शन दिखेगा तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से ऑप्शंस आएगा। यहाँ पर देखिए इस तरीके से पूरा बताया जाएगा, लीड एचआर बिजनेस पार्टनर, इसके बाद लीड एचआर बिजनेस पार्टनर, अलग अलग यहाँ पर स्टेट के नाम आ जाएंगे कि इस स्टेट में आप जॉब ले सकते हो, लेकिन आप किसी भी स्टेट से हो बस आपको जॉब के लिए अप्लाई करना है। इसके बाद जैसे आप अप्लाई करते हो तो आपको एक असाइनमेंट दिया जाएगा जहां पर पाँच से दस क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे सिंपल से, और इसके बाद उस क्वेश्चन का आंसर जैसे आप कर लेते हो तो आपको यहाँ पर जॉब के लिए सेलेक्ट कर लिया जाएगा। और ये जो मैसेजेस है वो आपके ईमेल पे भेजा जाएगा कि आपका यहाँ पर जो जॉब में सिलेक्शन है वो हो चुका है। और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद जैसे आप जॉब के लिए अप्लाई करते हो तो यहाँ पर देखिए इसी तरीके से असाइनमेंट का क्वेश्चन रहेगा, देख सकते हो असाइनमेंट क्वेश्चन है, सिंपल से क्वेश्चन है, आप गूगल पे कॉपी पेस्ट करके भी यहाँ पर आंसर ले सकते हो और इसका सही आंसर आप दे देते हो। पाँच से दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आप जॉब के लिए सेलेक्ट हो जाओगे। और इसके बाद जो यूज़र आईडी और पासवर्ड वगैरह है, जो यूज़र आईडी पासवर्ड डाल के आपको jio स्मार्ट एफएसएम में लॉगिन करना है वो आपके ईमेल पे भेज दिया जाएगा, तो ईमेल आप ज़रूर से चेक करते रहिएगा। और इसके बाद आपका पूरा प्रोफाइल वगैरह इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले तो jio कैरियर के अंदर आपको अपना अकाउंट बना के लॉगिन करना है, यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई करना है, असाइनमेंट का आंसर देना है, जैसा कि मैंने आपको बताया सिंपल से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसके बाद जॉब में सिलेक्शन हो जाएगा। ईमेल पे आपको आपका जो यूजर आईडी और पासवर्ड है वो मिल जाएगा, वही यूजर आईडी पासवर्ड डाल के आपको jio स्मार्ट एफएसएम में लॉगिन करना है। और वहां पर उसके बाद जैसे आप लॉगिन करोगे तो जितने भी jio के ग्राहक हैं, जितने भी क्लाइंट हैं, उन सारे का डिटेल आपको मिल जाएगा। बस आपको घर पे बैठ के जब आपके पास फ्री टाइम हो तब आपको कॉल करना है और उनको बताना है कि उनके नंबर पे रिचार्ज खत्म हो गया है और उनको रिचार्ज जल्दी से करवाना होगा, नहीं तो कंपनी की तरफ से सिम जो है वो बंद कर दिया जाएगा। तो ये सिंपल सा काम आपको करना है। उम्मीद करता हूँ कि जो प्रोसेस है वो आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा।